क्या दोस्तों आप भी जो अपने YouTube के Google AdSense में जो है Singapore Tax Information भरना चाहते हो बट वो फेल हो रहा है या फिर आपसे भरना नहीं आता तो इस वीडियो में आपको यहीं बताया कि आप अपने YouTube के Google AdSense में सिंगापू Tax Information easily कैसे भरोगे और 100% Approve हो जाएगा और आपके सामने कोई Error नहीं आएगा कोई Progress नहीं होगा और आपका YouTube का Google AdSense अच्छे से काम करता रहेगा और आपके सामने कोई भी दिख्या प्रशाहीं नहीं आएगी क्योंकि आपको पताए देखो YouTube के Google AdSense में या फिर Google Ad AdSense में सिंगापू Tax Information या फिर US Tax Information या फिर आइडेंटी वेरिफिकेशन पिन वेरिफिकेशन ये सारे के सारे वेरिफिकेशन करना जरूरी होता है अगर नहीं करोगे तो आपका पेमेंट है जो भी आपने अर्निंग की है वो आपके बैंक काउन में कभी भी नहीं आएगी तो इसलिए जरूरी है कि आप सारे के सारे वेरिफिकेशन करके रखो अगर आपको नहीं पता कि आपका वेरिफिकेशन हुआ है नहीं हुआ है तो वो भी आप इस वीडियो को देखने के बाद चेक कर सकते हो और सही तरीके से अपनी सारे के सारे फर्म भर सकते हो और वेरि एक्स इंफर्मेशन की यहां पर मैं जो आज फोन से भरना सिखाने वाला हूं लैपटॉप से नहीं सिखाऊंगा बहुत से लोगों के पास लैपटॉप नहीं होता है दोस्तों यहां पर आप देख पाएंगी मेरी फोन की स्क्रीन और यहां पर मैं जूम करके आपको दिखा है अब उसकी ही सामने यहां पर आपको मिल जागा गोटू पेमेंट यहां पर क्लिक कर दीजिए तो आप डारेक्ली आज आओगे भाई आपके एटसेंस की पेमेंट प्रोफाइल में और यहां पर जो है रेट क्रकी लाइन आ रही है दियर आर इशू विद यॉर पेमेंट यॉट्यूब इस्टेटेट और आजबगा आ उसको नहीं तरफ आईए उसको नहीं करेंगे अब है आपको मिल जाएगा Singapore text info और यहाँ पर Singapore text info के आगे pencil बन रहा है pencil पे click किजी मैंने text info पे click कर दीजे ठीक है add text information यहाँ पर यहाँ पर click कर दीजे start form पे click करिए अब आपको Singapore text information भर माई कैसे भरना जो कि 100% accept हो वो देखते हैं सबसे पहले मिल जाएगा business info what is your business यहाँ पर आपको आपको अपना नंबर डाल देना है ठीक है जो भी आपके पैंकर का नंबर होता न हो डाल देना है यहाँ पर मैं पैंकर कर नंबर डाल देता हूं यह मैंने डाल दिया है ठीक है और नीचे आ जाना है यहाँ पर है are you eligible for tax exemptions तो यहाँ पर है यहाँ पर यहाँ पर आपका जो country आजाएगा इंडिया नेपाल पाकिसान जो भी है और यहाँ पर है select document type यहाँ पर जो आपको अपना जो pen card यहाँ पर डाल रहे हैं वही आपको उसका photo यहाँ पर select करना है select document type पर arrow पर क्लिक करिए यहाँ पर है does the document have an expiration date तो यहाँ पर देखिए अप्लोड हो रहा है मैंने select कर दिया है does the document have an expiration date तो pen card पर कोई expired date नहीं होती है भाई तो no रहने दीजी और submit पर क्लिक कर दीजे और आप यहाँ पर देख पाएंगे जो आपका Singapore tax information form है वह accept हो जाएगा fully approve हो जाएगा और आप यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों ही पूरी तरह के से approve हो चुका है तो इस तरह से आप अपने Singapore tax information भरने वाले हो तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे your Singapore tax information has been accepted ठीक हो चुका है और एक मिनट पहले ही अगर अगर अभी भी आपकी कोई द अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अब आपको मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाइबाइएंड टेक केर